नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम डबल कलर का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे, जिसे बनाने के लिए हमें छः के मल्टीपल फंदे चाहिए और तीन फंदे एक्स्ट्रा, यानी ऐसे हम छः छः फंदे गिने तो लास्ट में तीन फंदा एक्स्ट्रा आना चाहिए। तो बॉर्डर बनाने के बाद हम अपने प्राइमरी कलर से ही पहले लाइन में सभी फंदे सीधे बना लेंगे। तो ये हमारा बेस लाइन है, इसे हमें फिर दोहराना नहीं है। ये बेस लाइन है, ये डिज़ाइन का लाइन नहीं है। तो सभी फंदे सीधे बनाते हुए हम रॉन्ग साइड में आ जाएंगे। डिज़ाइन रॉन्ग साइड से शुरू होगा। तो अब हम रॉन्ग साइड में आ गए हैं और ये डिज़ाइन का पहला लाइन है। तो अब हम अपना सेकेंडरी कलर अटैच करेंगे और सभी फंदा उल्टा बना लेंगे। सेकेंडरी कलर से सभी फंदा उल्टा बना लेंगे। तो फर्स्ट लाइन, लाइन में डिज़ाइन रॉन्ग साइड से शुरू होती है, तो फर्स्ट लाइन में सभी फंदे उल्टा बनाते हुए हम लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब हम राइट साइड में हैं, तो फंदा ऐसे स्लिप कर लेंगे, शेष सभी फंदे उल्टा बुनते हुए हम लाइन कंप्लीट कर लेंगे। और लास्ट फंदे को सीधा बना लेंगे। अब हम डिज़ाइन के थर्ड रो में हैं, तो हम अपने प्राइमरी कलर से पहला फंदा ऐसे उल्टा बनाएंगे, दूसरे फंदे को स्लिप कर लेंगे, फिर पांच फंदा हम लेंगे, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे को लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर ऊन ऐसे चढ़ा के लाएंगे, फिर इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा फंदा, ये तीन हुआ, फिर ऊन चढ़ा के लाएंगे और इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा।
तो ये हो गया पाँच से पाँच फंदा। नेक्स्ट फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर पाँच फंदे लेंगे, दो, तीन, चार और पाँच, और पांचों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर ऊन ऐसे चढ़ा के लाएंगे, इसी में एक और उल्टा फंदा बनाया, ये हुआ तीन, फिर ऊन चढ़ा के लाएंगे और इसी में एक और उल्टा फंदा बना लिया, तो ये हो गया पाँच। तो हमने पाँच से पाँच फंदे बना लिए। नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, फिर अगले पांच फंदे लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर एक उल्टा फंदा बनाएंगे, एक हुआ, उन चढ़ा के लाएंगे, फिर इन्हीं पांचों में एक और उल्टा फंदा बनाएंगे, ये हुआ तीन, फिर ऊन चढ़ा के लाएंगे, ये चार हुआ, फिर इन्हीं पांचों में एक और उल्टा फंदा बनाएंगे, तो ये हुआ पाँच से पाँच फंदे। नेक्स्ट फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर पांच फंदे लेंगे, चार, पाँच, और पांचों फंदों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे, उन सिलाई में ऐसे चढ़ा के लाएंगे, इन्हीं पांचों में वापस एक और उल्टा फंदा बनाएंगे, ये हुआ तीन, उन चढ़ा के लाएंगे चार, और फिर इन्हीं पांचों में एक और उल्टा फंदा, तो ये हुआ पाँच से पाँच। अगले फंदे को स्लिप कर देंगे, लास्ट फंदे को उल्टा बनाएंगे। अब हम डिज़ाइन के चौथी लाइन में हैं, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे और शेष सभी फंदे हम उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट करेंगे। सभी फंदे को उल्टा बुनते हुए हम लाइन कंप्लीट करेंगे। तो चौथी लाइन में प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे उल्टे और लास्ट फंदा सीधा। अब फिर हम रॉन्ग साइड से हैं तो सेकेंडरी कलर के ऊन से सभी फंदे उल्टा बनाएंगे। पांचवी लाइन में सेकेंडरी कलर के ऊन से सभी फंदे उल्टे।
और छठी लाइन में पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे, शेष सभी फंदे उल्टे। सातवीं लाइन और रॉन्ग साइड। तो अब हम अपने प्राइमरी कलर के ऊन से पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए तीन फंदे बना लेंगे। एक बनाया, ऊन चढ़ाया और एक और उल्टा फंदा, तो तीन फंदे बना लिए। नेक्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे। अब ये देखिए, ये फंदा हमने स्लिप किया था, जो तीसरा फंदा है इसे हमने पिछले डिज़ाइन में स्लिप किया था। तो ये फंदा और इसके दो दो फंदे दोनों साइड से दो दो फंदे लेंगे। तो इन पांच फंदों को हम एक साथ लेंगे और इन्हीं पांचों फंदों में पांचों फंदों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर उन सिलाई में चढ़ा के लाएंगे। इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा फंदा, ये तीन हुआ, फिर उन सिलाई में चढ़ा के लाएंगे और इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा फंदा। तो ये हो गए पाँच से पाँच फंदे। नेक्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर अगले पांच फंदे हम लेंगे, एक, दो, और देखिए ये तीसरा फंदा स्लिप किया हुआ फंदा है, तो तीन, चार और पाँच, पांचों फंदों को एक साथ लेंगे, थोड़ा सा ढीला कर लेंगे और फिर इन पांच फंदों में पांच फंदे बनाएंगे। तो एक बनाया, ऊन चढ़ाया, फिर इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा, तीन हुआ, फिर ऊन चढ़ाया और इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा, तो पाँच से पाँच फंदे हो गए। नेक्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे, अगले पांच फंदे लेंगे और पांचों फंदों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर ऊन चढ़ाया, इन्हीं पांचों में एक और उल्टा फंदा, तीन हो गया, ऊन चढ़ाया और इन्हीं पांचों फंदों में एक और उल्टा। तो ये हो गया पाँच से पाँच फंदे। नेक्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे, लास्ट में चार फंदे बचे हैं तो तीन फंदों को हम लेंगे और तीन से तीन फंदे बना लेंगे। एक ऊन चढ़ाया और फिर इन्हीं में एक और फंदा और लास्ट फंदा उल्टा और एर्थ रो और राइट साइड पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे, शेष सभी फंदे उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट कर लेंगे। और लास्ट फंदा सीधा। तो देखिए डिज़ाइन बनके तैयार है। मैं थोड़ा सा और बना लेती हूँ तो आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। आठ लाइन का रिपीटेड डिज़ाइन है। एक रंग के ऊन से दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन दूसरे रंग के ऊन से बनाया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.